Namaskar दोस्तों, मेरा नाम है Nikit Sharma और स्वागत है आज की इस वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं grand i10 Nios की MID के बारे में, यानी कि multi information display के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि ये Hyundai grand i10 Nios का स्पोर्ट्स वेरिएंट है। तो इससे एक ऊपर वेरिएंट आता है asta। इन दोनों के अंदर डिजिटल स्पीडोमीटर आता है जिसकी हम आज बात करने वाले हैं। और इससे जो नीचे वेरिएंट आते हैं, एक मैग्ना और एक एरा, उसके अंदर डिजिटल स्पीडोमीटर नहीं आता। उनके अंदर जो स्पीडोमीटर आता है वो आपके आगे जो फोटो आ रहा है वो है। तो आज हम बात करने वाले हैं सिर्फ स्पोर्ट्स और asta में जो डिजिटल स्पीडोमीटर आता है उसके बारे में। तो सबसे पहले ये है MID का ओरिएंटेशन। जो आरपीएम मीटर है वो निडल बेस्ड दे रखा है सिंपल, और जो स्पीडोमीटर है आपका ओडोमीटर वो डिजिटल दे रखा है। तो सबसे पहले ये ओरिएंटेशन है। यहाँ पर आपको ये सबसे पहले दिख रही होगी स्पीड, जो कि इंस्टेंट स्पीड बताती है जिस वक्त कार चल रही होती है उसकी स्पीड। उसके ऊपर आपको दिख रहा है ये थर्टी डिग्री सेल्सियस, जो कि होता है एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर। गाड़ी के बाहर जो एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर है वो ये दिखाता है। उसके बाद आपको नीचे ये साइड में दिख रहा है जो फ्यूल कितना बचा है कार के अंदर, ये दे रखा है आपको कि कितनी कार जो एवरेज है अब तक जितनी कार चली है उसका एवरेज बता रहा है। Fourteen point one kilometre per litre इसने अब तक एवरेज दिया है। ये आपको टोटल बता रहा है कि कितनी कार रन हो चुकी है, यानी कि sixteen hundred forty two kilometre car run हो चुकी है। तो इस MID को कंट्रोल करने के लिए कोई ज़्यादा आपको फंक्शन की ज़रूरत नहीं है, यहाँ सिर्फ एक सिंपल बटन दे रखा है, इसी से ये पूरी MID control होती है। तो सबसे पहले मैं बताऊँ आपको, तो कंट्रोल करने के लिए सबसे अगर आप एक बार क्लिक करेंगे तो इसका जो पेज है वो चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ये हम आ चुके हैं उसी वाले पेज पर। उसके बाद अगले पेज की हम बात करते हैं। तो जैसे कि ये दे रखा है, आप ये जो बताएगा ये आपको जो कार उस वक्त रन हो रही होगी उस वक्त वो कितनी फ्यूल कंजम्पशन, मतलब कितनी फ्यूल इकोनॉमी बताएगा इंस्टेंट वाली। अब इसके बाद ये दे रखा है आपको एवरेज स्पीड, यानी कि कितनी अब तक जो मैंने स्टार्टिंग से गाड़ी चलाई है तो उसका कितना जो एवरेज स्पीड है वो दे, दे रखा है यहाँ पे 26 किलोमीटर पर आवर। उसके बाद हम बात करें तो ये है कार को स्टार्ट करने से पहले जो मैंने टाइम सेट किया था इतनी कार रन हुई है, मतलब इतने टाइम तक 41 मिनट 29 सेकंड। अब इसके बाद ये दे रखा है ए ट्रिप में, तो मतलब मैंने जो लास्ट टाइम रीसेट किया है उसके बाद eighty seven, eight seven four kilometre ये रन हो चुकी है कार। ये है बी ट्रिप, इनको आप रीसेट कर सकते हैं, वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। ये जो आपको दिख रहा है वो है कि कितना और जितनी ये कार में जो फ्यूल है उससे कितनी कार रन करेगी वो आपको ये दे, दे रखा है 296 किलोमीटर, मतलब जो फ्यूल दे रखा है इस कार में है उससे ये इतनी किलोमीटर चल जाएगी कार। उसके बाद हम बात करें तो इनको रीसेट कैसे करें हम, मतलब जीरो पर कैसे करें। तो जैसे कि ये दे रखा है, तो अगर एक बार क्लिक करते हैं तो ये पेज चेंज होता है, लेकिन अगर हम इसको कंटिन्यू टू या थ्री सेकंड के लिए दबाए रखें तो ये रीसेट हो जाएगा। जैसे कि मैंने ये दबा रखा, ये देखिए आप रीसेट हो गया ये जीरो। जैसे इससे अगला वाला अगर हम बात करें तो ये जो एवरेज स्पीड है इसको अगर हमें जीरो करना है तो इसको कंटिन्यू दबाए रखें, ये जीरो हो गया। अगर इससे अगले वाले को जो टाइम को अगर मान लो हमें रीसेट करना है तो ये इससे रीसेट हो जाएगा।
तो ये था स्पीडोमीटर से रिलेटेड कुछ बात। तो ये तो हो गई सिंपली MID की बात। इसके बाद मैं अगर आपको एक्स्ट्रा बताऊं तो यहाँ पर आपको ये यहाँ पर गियर बताता है कि इस वक्त कार किस गियर में। जैसे कि मैं आपको अगर यहाँ पे रिवर्स गियर एंगेज करके बताऊँ तो ये मैंने रिवर्स गियर एंगेज किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आर लिखा आ गया। अगर मैं फर्स्ट गियर में हूँगा, सेकंड गियर में हूँगा तो ये कंटिन्यू मुझे बताते रहेगा कि कौन से गियर में है। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ये गियर रिमाइंडर का भी काम करता है। जैसे मान लो मैं सेकंड गियर में चल रहा हूँ और मेरी स्पीड हो चुकी है, मतलब मुझे गियर चेंज करना है, थर्ड गियर कार मांगेगी तो यहाँ पर आपको रिमाइंड करेगी कि आपको अब थर्ड गियर लगाना चाहिए। तो ये थी Hyundai grand i10 Nios की MID से रिलेटेड वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।